नमस्कार दोस्तों, आज की इस वीडियो में आपके लिए लेकर आया हूं IPL की दुनिया के 10 बड़े अपडेट्स। जो यदि आप IPL के फैन है तो अपने अपडेट्स को मिस नहीं कर सकते हैं। दोस्तों IPL रद्द हो चुका है और इस वीडियो सीरीज के जरिए आपको हम IPL के पल पल की अपडेट्स देते रहेंगे। क्रिकेट के अलग अलग माध्यमों जैसे कि न्यूज चैनल्स, न्यूज आर्टिकल्स और तरह तरह के वेबसाइट का विश्लेषण करने के बाद जो अपडेट्स मुझे आपके लिए जरूरी लगे उन अपडेट्स को आपके सामने रख रहा हूँ। सारे अपडेट्स विश्वसनीय सूत्रों से रहते हैं, आपको कुछ करना नहीं, बस आराम से पूरा वीडियो अंत तक देना है। दोस्तों आपके लिए वीडियोज रोज आते हैं और ये हमारे IPL update series का 188वां वीडियो है। और यदि आप हमारे चैनल का हिस्सा नहीं है तो बिना देर किए चैनल को सब्सक्राइब बन जाए ताकि ऐसी वीडियोस के लिए आपको हमारे चैनल को बार बार खोजना और आपको मेरी मेहनत पसंद आए तो एक लाइक और शेयर तो बनता ही है। चलिए देखते हैं अपना सबसे पहला अपडेट। दोस्तों हमारी सबसे पहली अपडेट निकल कर आ रही है कोलकाता नाइट राइडर्स की तरफ से, जहां पर आपको बता दें कि कोरोना का कहर IPL के रद्द होने के बावजूद भी जारी है। कोलकाता नाइट राइडर्स में सबसे पहले इस वायरस का असर देखा गया था, जहां पर वरुण चक्रवर्ती और संदीप वैरियर पॉजिटिव पाए गए थे। और अब खबर निकल कर आ रही है कि प्रसिद्ध कृष्णा भी पॉजिटिव पाए गए हैं। और यह खबर तब आ रही है जब प्रसिद्ध कृष्णा का चयन हुआ है वर्ल्ड टेस्ट चैंपियनशिप के लिए स्टैंड बाय या तो फिर रिजर्व खिलाड़ी के रूप में, और हो सकता है कि उनका पॉजिटिव पाए जाना उनके रास्ते की रुकावट बन सकता है। प्रसिद्ध कृष्णा किस तरह से संक्रमित हुए होंगे इस पर कोई बहुत बड़ा रिसर्च करने का जरूरत नहीं है। जाहिर सी बात है कि वह वरुण चक्रवर्ती या तो संदीप वैरियर के कॉन्टैक्ट में आए होंगे और संक्रमित हो गए होंगे और उनका संक्रमण सामने आने में बस कुछ समय लग गया। चलिए जो भी हो, हम उनकी जल्दी रिकवरी की कामना करते हैं। चलिए देखते हैं अपना दूसरा अपडेट। दोस्तों जब से IPL रद्द हुआ है तब से बहुत सारे ऐसे देश हैं जो IPL करवाने के लिए बीसीसीआई को इनवाइट कर रहे हैं। इसके पहले हमने आपको बताया था यूएई, इंग्लैंड और ऑस्ट्रेलिया के बारे में, और अब खबर निकल कर आ रही है कि श्रीलंका क्रिकेट बोर्ड ने इच्छा जाहिर की है कि बीसीसीआई उनके देश में जाकर IPL करवाएं। इसके लिए श्रीलंका क्रिकेट बोर्ड ने बीसीसीआई को लेटर भी लिखा हुआ है। बीसीसीआई के पास फिलहाल तो वेन्यू का कोई दिक्कत नहीं है क्योंकि बहुत सारे देश आगे आ रहे हैं IPL करवाने के लिए, लेकिन बीसीसीआई जिस चीज को लेकर संघर्ष कर रहे हैं वह है टाइम स्लॉट और टाइम विंडो कि कब करवाया जाए IPL. हालांकि एक टेंटेटिव डेट आया है और वह है सितंबर में, लेकिन इस पर भी संदेह है क्योंकि उस समय भारत और इंग्लैंड का टेस्ट सीरीज होगा। असल में श्रीलंका क्रिकेट बोर्ड इस साल जुलाई में लंका प्रीमियर लीग करवाएंगे और वहां पर केस भी कम है, इसीलिए वह चाहते हैं कि IPL भी वहीं पर करवाया जाए। अब देखिए बीसीसीआई इनकी बातों को कितना सीरियसली लेते हैं। चलिए देखते हैं अपना तीसरा अपडेट। दोस्तों यह अपडेट निकल कर आ रहा है कोलकाता नाइट राइडर्स की तरफ से, और फिर से यह एक अच्छी खबर नहीं है क्योंकि कोलकाता नाइट राइडर्स के एक और खिलाड़ी यानी कि चौथा खिलाड़ी पॉजिटिव पाया गया है। दोस्तों हम बात कर रहे हैं न्यूजीलैंड के क्रिकेट खिलाड़ी टिम सेफर्ट की। कल ही न्यूजीलैंड के इस खिलाड़ी ने अपना टेस्ट करवाया था और वह पॉजिटिव पाए गए, जिसकी वजह से वह बाकियों के साथ अपने घर न्यूजीलैंड नहीं जा पाएंगे। उन्हें इंडिया में क्वारंटाइन होना पड़ेगा और रिकवर होने के बाद ही वह जा पाएंगे। वरुण चक्रवर्ती, संदीप वैरियर, प्रसिद्ध कृष्णा के बाद वह कोलकाता के चौथे खिलाड़ी हैं जो पॉजिटिव पाए जाने की लिस्ट में है। वहीं न्यूजीलैंड क्रिकेट बोर्ड ने टीम के लिए कहा है कि बहुत दुख की बात है कि उन्हें कोविड-19 हो गया है और न्यूजीलैंड क्रिकेट बोर्ड हर कुछ करेंगे ताकि वह जल्द से जल्द ठीक हो जाए। वहीं यदि आपको कोई आइडिया नहीं है कि टिम सीफर्ट कौन है तो आपको याद दिला दें कि यह खिलाड़ी अली खान के रिप्लेसमेंट के रूप में आए थे और अभी तक कोलकाता की तरफ से डेब्यू नहीं किए हैं। चलिए देखते हैं अपना चौथा अपडेट। दोस्तों यह अपडेट निकल कर आ रहा है IPL में सट्टेबाजी को लेकर। आपको बता दें कि दिल्ली क्रिकेट बोर्ड ने इस बात की जांच की कि आखिर उनके बबल में वायरस कैसे आ गया। तो खबर निकल कर आ रही है कि दिल्ली क्रिकेट बोर्ड ने हाउस कीपिंग के लिए 40 स्टाफ मेंबर को अपॉइंट किया था और सिर्फ उन्हें ही परमिशन था बबल में आने की, लेकिन 40 की जगह 42 हाउस कीपिंग स्टाफ आ गए थे और जो एक्स्ट्रा आए थे वह बैटिंग में इन्वॉल्व, और उन्हीं की वजह से वायरस ने बबल में सेंध मारा। उन दोनों को गिरफ्तार कर दिया गया है और कड़ा फाइन लगाया गया दोनों के ऊपर। इसके साथ ही दिल्ली क्रिकेट बोर्ड ने कहा है कि वह उस शख्स पर भी कार्रवाई करेंगे जिन्होंने इन दोनों को एंट्री दी और बिना पास के उन्हें आने दिया। चलिए देखते हैं अपना पांचवा अपडेट। दोस्तों यह अपडेट निकल कर आ रहा है वर्ल्ड टेस्ट चैंपियनशिप को लेकर, जहां पर आपको बता दें कि कल बीसीसीआई ने उन खिलाड़ियों के नाम घोषित कर दिए हैं जो वर्ल्ड टेस्ट चैंपियनशिप के लिए भारत से इंग्लैंड के लिए रवाना होंगे। कुल मिलाकर 24 खिलाड़ी हैं, जिसमें कुछ बड़े दिग्गज जैसे कि रविंद्र जडेजा और हनुमा विहारी को शामिल किया गया है और वहीं हार्दिक पांड्या और कुलदीप यादव और पृथ्वी शॉ को मौका नहीं दिया गया है। तो इस टॉपिक पर हमने अपने चैनल पर अलग से वीडियो बनाया हुआ है जिसमें सभी खिलाड़ियों के बारे में हमने डिटेल से सारी जानकारी दी है। वह वीडियो हमारे चैनल के ऊपर है, आप उसे देख सकते हैं। चलिए देखते हैं अपना छठा अपडेट। दोस्तों यह अपडेट निकल कर आ रहा है महेंद्र सिंह धोनी की तरफ से। हमने आपको कल बताया था कि महेंद्र सिंह धोनी सबसे लास्ट में अपने घर आए सभी खिलाड़ियों को पहुंचाने के बाद, और एक बड़ी खबर निकल कर आ रही है कि घर लौटते ही उन्होंने एक घोड़ा खरीदा है जिसकी तस्वीर आप यहां पर देख सकते हैं और इस घोड़े का नाम रखा गया है चेतक। और इसकी जानकारी साक्षी धोनी ने अपने इंस्टाग्राम पर एक वीडियो पोस्ट करके दिया। और महेंद्र सिंह धोनी को घोड़ा रखने का इंस्पिरेशन उनके ही दोस्त रविंद्र जडेजा से आया होगा, जिनके पास कुल मिलाकर 4 घोड़े हैं और काफी बड़ा शौक है उन्हें घोड़े पालने का और घुड़सवारी करने का। चलिए देखते हैं अपना सातवां अपडेट। दोस्तों यह अपडेट निकल कर आ रहा है मुंबई इंडियंस की तरफ से और यह जुड़ा हुआ है हार्दिक पांड्या से। दोस्तों वर्ल्ड टेस्ट चैंपियनशिप के स्क्वाड में हार्दिक पांड्या को शामिल नहीं किया गया और इस बात से बहुत लोग शौक होंगे और जानना चाहते होंगे कि आखिर हार्दिक पांड्या को क्यों नहीं शामिल किया गया। तो आपको बता दें कि हार्दिक पांड्या अभी भी पूरी तरह से फिट नहीं है गेंदबाजी करने के लिए। उनके कंधों में अभी भी जो दर्द है वह ठीक नहीं हुआ है, जिसकी वजह से वह एक ऑलराउंडर की कैटेगरी से बाहर हो चुके हैं और एक एक्स्ट्रा बल्लेबाज भारतीय टीम अभी अफोर्ड नहीं कर सकते हैं इस दौरे में, इसलिए उन्हें ड्रॉप कर दिया गया। वहीं आपको बता दें कि हार्दिक पांड्या ने टेस्ट सेलेक्टरों को अभी तक इंप्रेस नहीं किया, जिसकी वजह से वह लंबे समय तक टेस्ट क्रिकेट से बाहर रह सकते हैं और उनकी टेस्ट में वापसी मुश्किल हो सकती है यदि वह गेंदबाजी नहीं करते हैं तो। और सिर्फ इतना ही नहीं, यह माना जा रहा है कि हार्दिक पांड्या हो सकता है कि आने वाले समय में बॉलिंग करना ड्रॉप कर दें और गेंदबाजी करना छोड़ दें। चलिए देखते हैं अपना आठवां अपडेट। दोस्तों यह अपडेट निकल कर आ रहा है रॉयल चैलेंजर्स बैंगलोर की तरफ से। आपको बताना चाहेंगे कि IPL रद्द होने का सबसे ज्यादा किसी को तकलीफ हुआ है तो वह होंगे बैंगलोर के फैंस, क्योंकि इस साल बैंगलोर बहुत ही अच्छा प्रदर्शन कर रहे थे और ऐसा लग रहा था कि वह ट्रॉफी भी जीत सकते हैं, लेकिन किस्मत उनके साथ नहीं था। और इरफान पठान ने इस बात पर एक बड़ा बयान दिया है और कहा है कि कोहली, एबी डिविलियर्स और मैक्सवेल के अच्छे फॉर्म में होने के बाद बस कुछ दिनों की दूरी थी और इस साल कप नाम दे उनके लिए सच हो जाता। और सिर्फ बैंगलोर के फैंस नहीं बल्कि और भी फैंस चाहते थे कि इस साल कम से कम कोहली की टीम ट्रॉफी जीत जाए, लेकिन कोई बात नहीं, अभी भी टूर्नामेंट बाकी है और अभी भी मौके हैं। चलिए देखते हैं अपना नौवां अपडेट। दोस्तों यह अपडेट निकल कर आ रहा है वर्ल्ड टेस्ट चैंपियनशिप को लेकर, जहां पर हमने आपको बताया था कि जैसे ही हमें पता चलेगा कि भारतीय खिलाड़ी कब इंग्लैंड के लिए जाएंगे हम आपको जरूर बताएंगे। तो अब खबर निकल कर आ रही है कि भारतीय टीम 25 मई को इकट्ठा होंगे, जिन्हें जाना है खेलने के लिए। उसके बाद वह 8 दिन का क्वारंटाइन करेंगे, जिसके बाद वहां से वह सिक्योर फ्लाइट के जरिए इंग्लैंड जाएंगे और उसके बाद वहां पर भी वह 10 दिन का क्वारंटाइन करेंगे। और इस बार का खासियत यह रहेगा क्वारंटाइन का कि खिलाड़ी सिर्फ अपने रूम में ही नहीं रहेंगे बल्कि वह प्रैक्टिस कर सकते हैं आपस में, जिसकी वजह से समय बर्बाद नहीं होगा। चलिए देखते हैं अपना 10वां अपडेट। दोस्तों, चेन्नई सुपर किंग्स की टीम में कुछ स्टाफ मेंबर पॉजिटिव पाए गए, जैसे कि लक्ष्मीपति बालाजी, माइक हसी, चेन्नई के सीईओ, और इनके पॉजिटिव हो जाने के बाद इन्हें फ्लाइट के जरिए चेन्नई पहुंचाया गया, जहां पर इनका ट्रीटमेंट हो रहा है। पर उनके इस तरह से फ्लाइट से दूसरे जगह पहुंचाने पर बाकी के फ्रेंचाइजी खुश नहीं है। असल में उनका मानना है कि 2-3 पॉजिटिव केस होने के बाद कैसे उन्हें बाहर निकलने के लिए दिया गया और वह अपने रूम में क्यों नहीं थे, क्योंकि उनके बाहर जाने से ड्राइवर, एयरपोर्ट पर जो लोग हैं सभी कोई रिस्क में आ जाते हैं। बीसीसीआई का गाइडलाइन को तोड़ा गया है और इसकी जांच होनी ही चाहिए। तो एक तरह से हमारे मुताबिक बाकी की फ्रेंचाइजियों का कहना भी सही है और चेन्नई को अगली बार इस तरह का कदम लेने से पहले एक बार दूसरों की सेफ्टी और सिक्योरिटी के बारे में सोचना होगा। यह थे हमारे आज के IPL के कुछ बड़े अपडेट्स। ऐसे ही वीडियोस हम आपके लिए हर दिन लाते हैं, इसलिए हमारे साथ बने रहें। चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन दबाएं ताकि सारे अपडेट्स मिले आपको सबसे पहले। मिलते हैं अपने अगली वीडियो में और भी जबरदस्त और बेहतरीन कंटेंट के साथ।